हेलो फ्रेंड्स, मैं अजीत आपके अपने YouTube channel Rojgar with ITI में आपका स्वागत करता हूं। तो जैसा कि हम बता दें कि हमारी फिटर थ्योरी की क्लासेस जो स्टार्ट हुई हैं उसमें आज हमारा कटिंग टूल में हमारा है Scraper. इसके पहले हमने फाइल पढ़ा, हेक्सा पढ़ा और भी टॉपिकें जो पढ़ी। तो हमने फिटर थ्योरी की जो क्लासेस ये स्टार्ट की हैं, यह एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट की जो टॉपिकें हैं। या आप आईटीआई के स्टूडेंट हों, या आप cits entrance exam की तैयारी कर रहे हों, या फिर आप आईटीआई से रिलेटेड किसी भी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हों, तो उसके लिए जो हम वीडियोस डेली ला रहे हैं आपके लिए, ये वीडियो काफ़ी लाभदायक है। तो सबसे पहले हम जो हमारी टॉपिक है आज की है Scraper. Scraper को हम लोग खुरचनी भी बोलते हैं। Scraper को क्या बोलते हैं? खुरचनी भी बोलते हैं। यानी Scraper होता क्या है, तो बता दें हम आप लोगों को कि जब हम कोई मशीनिंग क्रिया कर लेते हैं किसी जॉब पे, या फिर फाइलिंग करने के बाद हमें जो हाई स्पॉट होता है, यानी जो सरफेस पर हमारे हाई स्पॉट होगा, उसको हटाने के लिए, उसको हटाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, Scraper का यूज करते हैं। Scraper का यूज करते हैं। उसके बाद Scraper का जो अलाउंस कितना रखा जाता है, तो ये हमारा होता है स्क्रैपिंग अलाउंस 0.1 से 0.4 एम एम तक होता है। Scraper का जो अलाउंस रखा जाता है वो कितना रखा जाता है, इसको आप लोग नोट कर लिए, यह इंपॉर्टेंट पॉइंट है। फिर उसके बाद क्वेश्चन क्या बनता है, हम इसमें वही देखेंगे जो एग्जाम्स में क्वेश्चन बनते हैं, जो कंपटीशन एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। सबसे पहले इसका मटेरियल पूछ देता है। Scraper का क्या पूछ देता है, मटेरियल। तो मटेरियल हमारा होता है हाई कार्बन स्टील या टूल स्टील, या हाई कार्बन स्टील या टूल स्टील, या फिर जो हमारी पुरानी फाइलें होती हैं, जो इसको रेती बोलते हैं, हम आप लोगों को रेती भी बताए हैं, जो पुरानी फाइलें होती हैं जब वो ब्लंट हो जाती हैं तो उनके द्वारा भी हम लोग Scraper बनाते हैं। ऑप्शन में अगर दिख जाए Scraper कैसे बनाते हैं तो आप लोग बता सकते हैं कि पुरानी फाइलों के द्वारा भी अगर रहेगा ऑप्शन तो आप लोग ट्रिक कर सकते हैं। यानी हाई कार्बन स्टील या टूल स्टील। उसके बाद इसको हार्ड और टेम्पर कर देते हैं। जिस प्रकार फाइल को हाई कार्बन स्टील का बना के हार्ड और टेम्पर कर रहे थे, उसी प्रकार इसको भी बना के हार्ड और टेम्पर कर देते हैं। इतना क्वेश्चन आप लोग नोट करते जाइए। और इसका हमने अलाउंस बता दिया कितना होता है। और एक पॉइंट यहाँ पे बनता है हमारा कि इनके द्वारा एक स्ट्रोक में कितना मटेरियल हटा सकते हैं। इनके द्वारा एक स्ट्रोक में हम 0.005 एम एम से 0.007 एम एम तक हम क्या कर सकते हैं, एक स्ट्रोक में मटेरियल हटा सकते हैं। यह इंपॉर्टेंट जो है लिखते जाइए, ये आप लोगों को कहीं नहीं मिलेगा, और मिलेगा तो एक जगह इकट्ठा नहीं मिलेगा, ठीक है। इसलिए आप लोग इसको नोट करते जाइए। ये हमारा हो गया।
इस हमने अलाउंस बताया कि कितना मटेरियल हम इसकी सहायता से हटा सकते हैं, और ये हमारा है कि एक स्ट्रोक में कितना मटेरियल हम हटा सकते हैं, ठीक है। इसको भी नोट करिए। ये क्वेश्चन हमारा ही बनता है कि जब हम Scraper को यूज करते हैं, मान लीजिए हमारी फ्लैट सरफेस है, इस पर हम यूज कर रहे हैं, तो हमारी सतह से कितने डिग्री का एंगल पे हमें यूज करना चाहिए, ये भी हमारा क्वेश्चन बनता है। तो आप लोग नोट कर लीजिए, हमारी सरफेस से और Scraper के बीच 30 डिग्री का एंगल होना चाहिए। ये जब सब नोट करते जाइए, ये मत समझिए कि जो हमने लिखा है वही इंपॉर्टेंट है, हम जो बोल रहे हैं आप लोगों को सब इंपॉर्टेंट है, सब इसको आप लोग लिखते जाइए। यानी सरफेस से और Scraper को 30 डिग्री के एंगल पर हमें प्रयोग करना चाहिए, ठीक है। और हमारा एक क्वेश्चन ये बनता है कि अगर Scraper के द्वारा एक स्ट्रोक में लगभग कितनी एम एम लंबी सतह स्क्रैप कर सकते हैं, तो हम लोग यह रेंज में हम कहीं 12 एम एम दिखेगा आप लोगों को, कहीं 15 एम एम दिखेगा, यानी आप इसको मानिए कि 12 से 15 एम एम, यानी यह जो था कितने एंगल पे हमें यूज करना चाहिए Scraper को, और ये जो हमारा क्या है एक स्ट्रोक में कितनी एम एम लंबी सतह हम लोग स्क्रैप कर सकते हैं। नोट करिए कि एक स्ट्रोक में कितनी एम एम लंबी सतह स्क्रैप कर सकते हैं, हमारा 12 से 15 एम एम स्क्रैप कर सकते हैं। यहाँ पे ये भी पॉइंट बना। अगला पॉइंट हमारा क्या बनता है, दिया है कि अगर एक वर्ग इंच में, मान लीजिए ये हमारा एक वर्ग इंच, यानी एक इंच इधर हो गया और एक इंच इधर, लंबाई चौड़ाई इसकी क्या हो गई, एक एक इंच हो गई। एक वर्ग इंच में हमारा कोई अगर सरफेस, मतलब सरफेस तो बड़ी होगी, लेकिन हम इसकी जांच कर, करना होता है हमें, तो हम एक वर्ग इंच में अगर Scraper के अगर 30 निशान आ जाते हैं, Scraper के अगर 30 स्क्रैच अगर आ जाते हैं, निशान दिखाई देते हैं, तो हम मानते हैं कि जो हमारी सतह क्या है, समतल है। इसको भी नोट करिए कि एक वर्ग इंच में कितने निशान आएंगे, अगर 30 निशान आ जाते हैं तो हमारी सतह समतल मानी जाती है। 30 या 30 से अधिक, इसको हम ये नहीं कह सकते कि 30 से निशान आएंगे, 30 से अधिक, यानी एंगल कितने डिग्री के एंगल पे, 30 डिग्री के एंगल पे एक स्ट्रोक में कितने एम एम तक मटेरियल हटाएगा, 12 से 15 एम एम। ये और एक वर्ग इंच में 30 निशान आ जाए तो हम क्या मानेंगे कि हमारी सतह क्या है, समतल है। और एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, सब इम्पॉर्टेंट है, कि इस पर जब हम लोग इसको यूज करते हैं Scraper को, तो हमें इसकी सरफेस पर पर्शियन ब्लू लगा देना चाहिए। पर्शियन ब्लू लगाने का मतलब ये हुआ, जैसे हम लोग सरफेस प्लेट पे हम लोग क्या लगा देते हैं, पर्शियन ब्लू या सिंदूर लगा देते हैं अपनी जाब को, उस पर क्या करते हैं, रगड़ते हैं, तो हमें पता चलता है कि हमारी जाब पे कहाँ कहाँ पर ऊंची है और कहाँ नीची है। उसी प्रकार पर्शियन ब्लू लगाने के बाद जब Scraper को हम लोग इस पर चलाएंगे तो हमें पता चलता है कि हमें कहाँ पे जाब ऊंची और नीची, उस तरह हमें समतलता का पता चलता है। ठीक है, यानी इतना मैंने जो बताया यह काफ़ी इंपॉर्टेंट था और हर एग्जाम्स में इससे क्वेश्चन बनते हैं, इसको आप लोग नोट करिएगा। और एक क्वेश्चन आप लोग और नोट करिए, Scraper की जो धार होती है इसको तेज करने के लिए किस पे रगड़ते हैं हम लोग, इसको तेज, इस कई बार क्वेश्चन आया है, इसको तेज करने के लिए किस पे रगड़ते हैं, तो हम लोग किस पे रगड़ते हैं, आयल स्टोन पर। आयल स्टोन का एक पत्थर आता है, इस पे हम लोग क्या करते हैं, अपनी Scraper की धार को तेज करने के लिए रगड़ते हैं, कोई भी Scraper होगा। ठीक है, हो गया हमारा ये। अगला हम आते हैं Scraper के कुछ type हैं। हमने जो इस Scraper में जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते थे यहाँ पे हमने बताया, और इसके अब type के बारे में कुछ जान लेते हैं। type में हमारा पहला आता है Flat scraper. Flat scraper यानी इसके नाम से ही पता चल रहा है कि यह फ्लैट होगा। जिस प्रकार जो हमारी फाइलें होती हैं उसको देखे ही होंगे, उसी प्रकार यह फ्लैट होगा। और अंतर क्या इसमें क्या किया जाता है फाइलों में और इसमें, जो इसकी जो सतह यहाँ पे क्या है, जो कटिंग एज होता है इसको कॉन्वेक्स बनाया जाता है, उत्तल बनाया जाता है। ठीक है, इस सतह को थोड़ा सा क्या बनाया जाता है, उत्तल, जिससे हमारी स्क्रैपिंग क्या होती है, आसानी से होती है। हमारा जो Scraper है वो फंसता भी नहीं है। देखिए जैसे हमारी रेती में था, या हैंडल हो गया, या टैंक हो गया, या बॉडी हो गया, या कटिंग एज हो गया, उसी प्रकार इसमें भी है। ठीक है, और इसमें जो क्वेश्चन क्या पूछता है Flat scraper में, पहला क्वेश्चन क्या पूछेगा, इसकी जो लंबाई कितने एम एम की लंबाई में मिलता है, तो यह 100 से 200 एम एम की लंबाई में हमारा मिलता है। ठीक है, इसके बाद हमारा क्या है, चौड़ाई, इसकी चौड़ाई कितना होती है, तो चौड़ाई हमारी कितनी होती है, 20 से कितना होती है, 20 से 30 एम एम एम। ठीक है, 20 से 30 एम एम हमारी चौड़ाई हो गई। और एंगल कितना होता है, 81 डिग्री। ठीक है, एंगल 81 डिग्री, और कहीं कहीं आपको रेंज में मिलेगा 85 से 90 डिग्री, तो आप लोग कंफ्यूजन ना होइएगा। अगर ऑप्शन में अगर रेंज में आ रहा है इसको भी आप लोग ट्रिक कर सकते हैं, और अगर नॉर्मली अगर पूछे तो आप लोगों को 81 डिग्री होगा। सब इंपॉर्टेंट है, मैं बार बार आप लोगों को कह रहा हूँ कि इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हमने देखा है कि ये जो क्वेश्चन एग्जाम्स में हमेशा आ रहे हैं, इसलिए हम आप लोगों को बार बार ऐसी बात बोल रहे हैं। ठीक है, हमारा एंगल कितना है, 81 डिग्री। इसका यूज भी पूछता है, यूज नोट करिए, यूज जो फ्लैट है यानी फ्लैट सतह को स्क्रैप करने के लिए हम लोग Flat scraper का प्रयोग करते हैं। किस कहाँ पे, फ्लैट सरफेस को स्क्रैप करने के लिए। ठीक है, हमारा ये कंप्लीट हो गया।
आगे चलते हैं हम लोग Hook Scraper. ये कौन सा Scraper है? हुक। एक उसको जानने से पहले एक बात और जान लीजिए, ये हमारे जो पुल type आते हैं और पुश type भी Scraper आते हैं, पुल और पुश। किसको हम इसी में किसी को हम पुल type बोलेंगे और किसी को पुश type बोलेंगे, ठीक है। ये Scraper के प्रकार नहीं है, बस इसके कार्य के अनुसार इसका नाम रख दिया गया है। जो Scraper के प्रकार हमने लिखा है वही है। एक होता है पुल type और एक होता है पुश type. Push type. तो आप बताइए पुल मतलब क्या होता है? पुल मतलब खींचना, पुल मतलब खींचना, और पुश मतलब धक्का देना, पुश मतलब धक्का देना। तो जो ये हमारा Scraper है फ्लैट वाला, अगर एग्जाम्स में आ जाए कि जो हमारा Flat Scraper है वह कैसा Scraper है, पुल type है कि पुश type है, तो आप लोग कैसे बताएंगे? देखिए जो हमारा Flat Scraper है, इस पर हम लोग इस पर धक्का देते हैं, अपने हाथ के सहारा से क्या करते हैं, धक्का देते हैं Scraper को, तब हमारी स्क्रैपिंग होती है। इसलिए हम इसको कह सकते हैं कि जो हमारा क्या है ये पुश, ये हमारा कौन सा Scraper है, जो Flat type Scraper या पुश type Scraper है। इस पर हम लोग क्या कर रहे हैं, धक्का दे रहे हैं, ठीक है। और पुल type में क्या करेंगे, खींचेंगे अपनी तरफ, जाब को, जो जाब नहीं, जो हमारी Scraper है उसको अपनी तरफ खींचेंगे। आगे आते हैं हमारा Hook Scraper जो है, तो वह कुछ अलग नहीं है, बस इसी Scraper को, Flat Scraper को अगर 90 डिग्री के कोण पे हम लोग क्या कर दें, मोड़ दें, 90 डिग्री के कोण पर अगर Flat Scraper को हम मोड़ दे रहे हैं तो हमारा कौन सा Scraper बनेगा, Hook Scraper बन जाएगा। यानी हमने इसको क्यों बनाया, इसको हमने इसलिए बनाया क्योंकि इससे जो हमारा, जहाँ पे इसका यूज हम नहीं कर सकते वहाँ पे हम इसका यूज कर सकते हैं, ठीक है। और हुक है, यानी ये हुक, इसमें हुक लगा है तो उसको जब खींचेंगे हम लोग तभी जाके इसमें क्या होगा, स्क्रैपिंग होगी, ठीक है। ये हमारा हुक type हो गया। इसका यूज देखिए लिखा गया है बड़े जाब के बीच का भाग स्क्रैप करने के लिए। अगर कोई जाब हमारा बड़ा है, वहाँ पे हमारा अगर Flat Scraper नहीं पहुँच पा रहा है, यानी इसकी सहायता से हम नहीं स्क्रैपिंग कर पा रहे हैं, तो हम लोग Hook Scraper का यूज करेंगे, ठीक है। Scraper का यूज हमने बताया है ये कि जब हम कोई मशीनिंग क्रिया कर लेते हैं उसके बाद फिनिशिंग भी देने के लिए हम लोग हुक जो Scraper यूज किया जाता है, ठीक है, यह कम मात्रा में मटेरियल को हटाता है, ठीक है। यानी इसको आप लोग बस इसको नोट करिए कि बड़े जाब के बीच का भाग स्क्रैप करने के लिए हम लोग Hook Scraper का यूज करेंगे और इसको एंगल 90 डिग्री होता है, ठीक है। आता है हमारा अगला half round scraper. Half round file भी थी, आपने पढ़ाया, हमने पढ़ाया था फाइल। यह क्या हो गया, Half round Scraper हो गया। यानी जो यह हाफ राउंड में होगा इस तरह, आप लोग इसको ध्यान दीजिए, फाइल देखा ही होगा, उसी प्रकार यह है, यह हाफ राउंड में होगा। और इसकी जो लंबाई होती है वो उसकी अपेक्षा कितनी होती है, 125 से 150। इसको ध्यान दीजिएगा, 125 से 150। और एंगल भी इसका अलग होता है, 45 से लेकर 65 डिग्री के मध्य इसका एंगल होता है। इसका हाफ राउंड Scraper को बियरिंग Scraper भी बोलते हैं। क्यों बोलते हैं कि इसका यूज ही यही होता है कि जो हमारी बियरिंग होती है उसके आंतरिक भाग को क्या करने के लिए, स्क्रैप करने के लिए हम लोग हाफ राउंड Scraper का यूज करते हैं। इसमें दो कटिंग एज होती है, दो कटिंग, इसमें कौन कितनी कटिंग एज होती है, इसमें दो कटिंग एज होते हैं। इसको भी नोट करिए, हमने नहीं लिखा है। इसमें दो कटिंग एज होती है, एक तो हमारा जो पॉइंट होगा वो भी कटिंग करेगा, उसके साथ साथ जो हमारा ये कर्व वाला भाग है, यानी जो राउंड वाला, जो हाफ राउंड वाला भाग है ये ऊपर का, ये भी हमारा क्या करेगा, कटिंग करेगा बियरिंग में। इसीलिए इसको हम कहते हैं कि इसमें दो कटिंग एज होता है, ठीक है। और इसका लंबाई भी बता दिया और इसका एंगल भी बता दिया। आगे हम लोग आते हैं, ये भी ध्यान दीजिएगा कि इसको बियरिंग Scraper भी बोलते हैं। एग्जाम्स में दे सकता है आप लोगों को कि हाफ राउंड Scraper को क्या बोलते हैं, तो बियरिंग Scraper बोलते हैं। अगला हमारा आता है त्रिभुजाकार Scraper. ये हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि हर कई एग्जाम में इसको, ये हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसको आप लोग नोट करिए, यह कई एग्जाम से पूछा गया है। सिंपल सा पूछ देता है, छोटे सुराखों की स्क्रैपिंग के लिए किस Scraper का प्रयोग करते हैं, छोटे गोल सुराखों के स्क्रैपिंग के लिए, तो हमारा यही है ट्रेंगुलर वाला। यही देखिए त्रिभुजाकार Scraper, इसमें तीन कटिंग एज, ट्रेंगुलर फाइल देखे होंगे उसी प्रकार यह है। इसमें कितने कटिंग एज है, तीन, इसमें तीन कटिंग एज हैं। इसको भी आप लोग नोट करिए। इसकी लंबाई 125 से 175 एम एम होती है। इसका एंगल प-, 55 से 60 डिग्री के मध्य, यानी जो हमारी फाइल थी उस ट्रेंगुलर वाली, उसका भी एंगल 60 डिग्री के मध्य था, इसका भी एंगल हमारा 60 डिग्री के मध्य होगा। तीन कटिंग एज होंगे। इसको तो आप लोग बताए हैं कि छोटे गोल सुराखों की स्क्रैपिंग के लिए, नोट कर लीजिएगा, छोटे गोल सुराखों की, छोटे गोल सुराखों की स्क्रैपिंग के लिए हम लोग त्रिभुजाकार Scraper का यूज करेंगे। एंगल 55 से 60 डिग्री। अगला हमारा आता है bull nose Scraper. बुल मतलब जानते ही होंगे आप लोग क्या होता है, तो जो इसका शेप होता है या जो हमारा सांड होता है उसके नथुने जैसा होता है, जो उसका नाक देखे होंगे आप लोग, उसी के आकार का देखिए ये हमारा क्या है, Scraper है। और इसका यूज क्या होता है, तो फ्लैट व हाफ राउंड सरफेस, हमारी फ्लैट सरफेस जो होगी उसके लिए भी, जो हमारी हाफ राउंड सरफेस होगी उसके लिए भी, तथा बड़े बियरिंग, यह जो था हमारा हाफ राउंड छोटे बियरिंग के लिए, यह जो हमारा क्या आ गया बुल वाला, बुल यानी सांड आ गया तो बड़ा वर्क करेगा अभी। तो बुल नोज जो होता है हमारा बड़े बियरिंग की सतह की स्क्रैपिंग के लिए, समझ रहे हैं, इसको भी आप लोग ध्यान दीजिए। ये हमारा हो गया बुल नोज वाला। आगे हमारा आता है टू हैंडल Scraper. अभी तक जितने Scraper यूज कर रहे थे उसको हम एक हैंडल की सहायता से यूज कर रहे, एक मतलब एक हाथ की सहायता से यूज कर रहे थे। अब इसमें हमें दो हैंडल होगा और हमें दोनों हाथ को क्या करना होगा, लगाना होगा। जैसे आप लोगों को हम बता दें, इसका फिगर हमने नहीं बनाया, ये हमारा क्या है, इसको आप लोग ध्यान दीजिए, ये हैंडल है, ये हमारा क्या है, हैंडल है। यानी इसको हम लोग दोनों हाथों की सहायता से पकड़ के अपने सरफेस पे क्या करेंगे, स्क्रैपिंग करेंगे। इससे यह स्पष्ट पता चल रहा है हमें कि बड़ी फ्लैट सरफेस, कोई हमारी सरफेस बड़ी है, इससे करते रहेंगे तो बड़ी सरफेस है तो बहुत टाइम लग जाएगा हमें। इसलिए हमने टू हैंडल यानी दोनों हाथ का प्रयोग किया और उसकी सहायता से हम लोग बड़ी सरफेस के लिए, फ्लैट सरफेस के लिए हम लोग टू हैंडल Scraper का यूज किया। जितने भी इंपॉर्टेंट है इसके आप लोग फिगर को भी ध्यान दीजिएगा, उसके साथ साथ इसके एंगल को भी, लंबाई को भी और यूज, यूज तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इतना हमने जो बताया, आप लोगों का कोई भी आईटीआई से रिलेटेड अगर कंपटीशन एग्जाम होगा तो आप लोगों का इससे बाहर कुछ नहीं आएगा, क्योंकि मैं हर एग्जाम जो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं उसको हम देखते हैं, सब इसी से रिलेटेड होता है, इससे बाहर कुछ नहीं होता है। तो मैं आशा करता हूं कि ये वीडियो ज़रूर आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो दोस्तों को शेयर करिए, जिससे हम जो फिटर थ्योरी की क्लासेस स्टार्ट किए हैं आगे के वीडियो आप लोगों को मिलते रहे। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं फिर हम अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।